हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम Mains Practice से शुरुआत करेंगे और इसमें करीब आठ प्रश्न हैं। ठीक है, यूपी पीसीएस का प्री हो चुका है, यूपीएससी का प्री अट्ठाईस मई को होने वाला है, तो भी कुछ लोग उस पर तैयारी कर रहे होंगे। बाकी बीपीएससी का मेंस भी ख़त्म हो चुका है। अभी यूपी पीसीएस का जो मेंस है वो आपका जाएगा सितंबर में करीब। ठीक है, तो सही तरीका ये है कि हम अभी से मेंस की प्रैक्टिस करते रहें, वो फ़ायदेमंद होगा। डेली कम से कम तीन चार प्रश्न लिखने चाहिए जिनका पीटी में हो रहा होगा, क्योंकि आंसर की मिलाए होंगे तो पता चल जाएगा कितना किसका बन रहा है, कितना किसका नहीं बन रहा है। ठीक है, तो इसी इसी बात को ध्यान में रखते हुए इसकी शुरुआत कर रहे हैं। और मेंस की प्रैक्टिस जो होगी, इसमें इस पीडीएफ में हम बीपीएससी के लिए भी स्पेशल टॉपिक्स हैं, दो तीन दो तीन क्या टॉपिक हैं उसमें प्रश्न हैं, दो तीन प्रश्न। बाकी सब यूपी पीसीएस और यूपीएससी के लिए, जैसे कि जीएस के fourth, GS third paper, GS fourth paper, इनके प्रश्न आपको मिलेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न देख लेते हैं, और यह है हिंदू धर्म के चार नैतिक लक्ष्यों की स्पष्ट रूप से चर्चा करें। ठीक है, इसमें क्या करना भाई, पहले तो परिचय होना चाहिए, फिर उसके बाद मुख्य बात क्या है, चार जो नैतिक लक्ष्य हैं उनको बताना है, उनका उनकी चर्चा करनी है तो हमें उनका उनकी व्याख्या देनी पड़ेगी। ठीक है, और जीएस फोर्थ पेपर का प्रश्न है, तो परिचय में हिंदू धर्म के अनुसार जीवन के चार प्रमुख नैतिक लक्ष्य की अवधारणा के रूप में धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को शामिल किया गया, जो मनुष्य को एक सुखी नैतिक जीवन जीने और मृत्यु के बाद मोक्ष प्राप्त करने में सक्षम बनाते हैं। ठीक है, अब इसमें चार नैतिक लक्ष्य कौन कौन से, तो एक है धर्म। धर्म क्या है? धर्म वो तरीका भैया जिसके माध्यम से मनुष्य को अपनी व्यक्तिगत, सामाजिक और नैतिक आवश्यकताओं की पूर्ति करनी होती है। कुल मिलाकर यह मानवीय जुनून, शोहरत और इच्छाओं के तर्कसंगत नियंत्रण का प्रतीक होती है। साथ ही हिंदू धर्म का प्रमुख लक्ष्य आत्मा को भौतिक संसार के बंधनों और उसकी असंख्य समस्याओं से मुक्त किया जाए। ठीक है, दूसरा है अर्थ। अर्थ का मतलब क्या है? क्योंकि मनुष्य को अपने परिवार और पूर्ण इच्छाओं को पूरा करने के लिए न्यूनतम धन की आवश्यकता होती है, अतः यह भौतिक साधनों से संबंधित है। यह कोई लालच का समर्थन नहीं है, बल्कि न्यूनतम जीवन स्तर का न्यूनतम जीवन स्तर सुनिश्चित करने, कलात्मक तथा सौंदर्य गतिविधियों को आगे बढ़ाने के लिए धन की आवश्यकता को पहचानता है। वहीं पे काम के अंतर्गत क्या देखेंगे? तो काम के अंतर्गत देखेंगे तो इसी इच्छाओं की संतुष्टि से उत्पन्न होने वाली खुशी के रूप में माना जा सकता है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि अंतहीन इच्छा के पीछे भागना हो। हिंदू धर्म में खुशी को धर्म के धर्म के अधीन माना जाता है और नैतिक आचरण से पुण्य, सॉरी, <clears throat> पुण्य और पुण्य से स्वर्ग प्राप्त होता है। ठीक है, अगला है मोक्ष। मोक्ष क्या है? इसका अर्थ है जन्म मरण के बंधन से मुक्ति, मतलब यह इंद्रियों की भौतिक दुनिया और समय के भौतिक ब्रह्मांड के बंधनों से मुक्ति है। इसके अनुसार आत्मा अपने महत्वपूर्ण और बौद्धिक गुणों को खो देती है, अर्थात यह शाश्वत और अमर हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे हम इसका निष्कर्ष दे देंगे। निष्कर्ष है, चार नैतिक लक्ष्य हिंदू नैतिकता के लिए जिम्मेदार हैं, जो व्यक्ति के जीवन जीने के तरीके से संबंधित हैं, जिसमें उसे धर्म की सीमा के भीतर सांसारिक अस्तित्व का आनंद लेना चाहिए और स्वयं को मोक्ष के लिए तैयार करना चाहिए। ठीक है, ये इसका प्रश्न है और ये इसका उत्तर है। परिचय भी आपने देखा, मुख्य बिंदु को आपने देखा और इसके निष्कर्ष को भी आपने देख लिया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिविल सेवकों के व्यक्तिगत गुणों का वर्णन करते हुए उन वांछनीय गुणों का वर्णन कीजिए जो सिविल सेवकों में होना चाहिए। ठीक है, जीएस फोर्थ पेपर का प्रश्न ये भी है। तो इसमें अरस्तु के अनुसार शुरुआत जो करेंगे परिचय से ही होगी या भूमिका कह सकते हैं। अरस्तु के अनुसार विवेक, न्याय, धैर्य, संयम गुणों में से अगर किसी व्यक्ति में कोई एक गुण या गुण, एक भी गुण आ जाए तो वह अन्य तीन की उपस्थिति का संकेत देता है। वैसे सिविल सेवकों के व्यक्तिगत गुणों में व्यक्तिगत चरित्र और बौद्धिक क्षमता शामिल होती है। व्यक्तिगत गुणों का पालन कैसे होता है? तो विवेक के आधार पर। विवेक क्या है? विवेक वास्तविक आचरण में कार्रवाई के सबसे उपयुक्त राजनीतिक या लाभदायक तरीके का पता लगाने की क्षमता को संदर्भित करता है, जो व्यावहारिक ज्ञान और बुद्धिमानी का प्रतीक होता है। सिविल सेवकों को व्यावहारिक मामलों का मुख्य कर्ता माना जाता है। ठीक है, जो लोगों के काफ़ी संपर्क में रहता है, इन्हें गुमनाम तथा विवेकपूर्ण तरीके से मामलों में तरीके से मामलों से निपटना होता है, जिसके लिए सिविल सेवकों में विवेक और एक अत्यंत वांछनीय गुण होता है। दूसरा है धैर्य।
धैर्य क्या है? विपत्ति की स्थिति से लड़ने के लिए नैतिक शक्ति के रूप में धैर्य जरूरी होता है। दीर्घकालीन समस्या से घिरे होने के कारण व्यक्ति जो तनाव और दबाव का अनुभव करने लगता है, जिसको सहन करने के लिए यह धैर्य की ज़रूरत पड़ती है। सिविल सेवकों के मामलों में धैर्य कम वीरता कम वीरता का प्रतीक होने के बाद भी लंबे समय तक काम की चुनौतियों और प्रतिकूल परिस्थितियों से निपटने के लिए महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, फिर है न्याय। न्याय क्या अभी जब हम न्याय शब्द का प्रयोग करते हैं तो इसका अर्थ अक्सर स्पष्ट होता है, इसलिए इसकी सटीकता का संकेत प्राप्त होता है। फिर आगे है संयम। संयम क्या मतलब क्या है? तो ये किसी के क्रोध, भावना, इच्छा को नियंत्रित करने की क्षमता का प्रतीक होता है। ठीक है, जिसे तर्कसंगत आत्म संयम के रूप में माना जाता है। निर्णय लेते समय या स्थितियों का जवाब देते समय सिविल सेवकों को उदार होना चाहिए। ठीक है, ये संयम जरूरी है। ठीक है, फिर लोक प्रशासन में सिविल सेवा नैतिकता का महत्व क्या है, ये भी पता होना चाहिए। तो इसका महत्व क्या है भाई कि सिविल सेवकों के मनमाने कार्यों की जांच करना, प्रशासनिक जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा देना, भारत सॉरी नागरिक सिविल सिविल सेवा के बीच अच्छे संबंध स्थापित करना, सामाजिक भलाई, सार्वजनिक सार्वजनिक हित, सामान्य भलाई को संरक्षित करना और बढ़ावा देना, प्रशासनिक प्रक्रिया की दक्षता और प्रभावशीलता में सुधार करना, लोक प्रशासन की वैधता और विश्वसनीयता को मजबूत करना लोक प्रशासन में सिविल सेवा नैतिकता का महत्व है। ठीक है, विवेक, धैर्य और संयम जैसे प्रमुख गुण किसी के चरित्र की अच्छाई और एक अच्छा तथा सफल सिविल सेवक बनने में सहायता करते हैं। ये आपका निष्कर्ष हो जाएगा। बाकी ये मुख्य बिंदु हो जाएंगे इधर, है ना। अगला प्रश्न है, समान नागरिक संहिता की संक्षेप में व्याख्या करते हुए नागरिक कानून कानूनों में एकरूपता की आवश्यकता की विवेचना कीजिए। ठीक है, जो प्रश्न है वो सेकंड पेपर का प्रश्न है, सेकंड नहीं यूपीएससी और यूपीपीसीएस के नहीं, सेकंड पेपर का ही है। ठीक, और बीपीएससी में भी सेकंड पेपर में पूछा जाएगा, पॉलिटी से संबंधित प्रश्न है। भारतीय संविधान के राजनीति राज्य के नीति निर्देशक तत्व में अनुच्छेद चौवालीस के तहत भारत के नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का प्रावधान किया गया है। मतलब सभी धर्मों के लिए एक समान धर्म निरपेक्ष कानून होने चाहिए। स्थिति क्या है भारत में? तो देखें, वर्तमान में अधिकांश भारतीय कानून जैसे भारतीय अनुबंध अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, याद रखना भाई, नागरिक प्रक्रिया संहिता, संपत्ति हस्तांतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी, भागीदारी अधिनियम उन्नीस सौ बत्तीस, साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर आदि समान नागरिक संहिता का पालन करते हैं। कई राज्यों ने संशोधन तो किए, लेकिन धर्मनिरपेक्षता संबंधी कानून में अभी भी विविधता है, जैसे मोटर वाहन अधिनियम 2019 की बात करें। इसकी आवश्यकता क्यों है? कानूनों में एकरूपता लाने की आवश्यकता क्या है?
इसलिए जरूरी है वर्तमान कानून की प्रकृति वैसी है। पर्सनल लॉ जो कि महिलाओं के खिलाफ भेदभावपूर्ण है, शरिया कानून एक मुस्लिम पुरुष, पुरुष को अपनी मौजूदा पत्नियों की सहमति के बिना चार विवाह की अनुमति देता है। दूसरा है पीढ़ीगत प्रगति के लिए आवश्यक है भाई। भारतीय समाज में पच, पचपन प्रतिशत आबादी पच्चीस वर्ष से कम उम्र की है, जिस जिनके सामाजिक दृष्टिकोण और आकांक्षाओं को समानता, मानवता, आधुनिकता के सार्वभौमिक सिद्धांतों द्वारा आकार दिया गया है। राष्ट्र निर्माण की दिशा में इनकी क्षमता का उपयोग करने के लिए धर्म के आधार पर पहचान खोने के विचार पर गंभीरता दिखानी चाहिए। फिर राष्ट्रीय एकीकरण में वृद्धि के लिए आवश्यक है। तो भाई सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार समान नागरिक संहिता कानून के प्रति असमान निष्ठाओं को दूर करके राष्ट्रीय एकीकरण के लिए एक साधन के रूप में काम कर सकता है। व्यक्तिगत कानूनों पर यूसीसी का निहितार्थ क्या है? तो सबसे पहले कानूनों का सरलीकरण, ये विवाह, विरासत, उत्तराधिकार जैसे जटिल कानूनों को सरल बनाएगा। दूसरा, संवेदनशील वर्ग को संरक्षण, तो ये महिलाओं, अल्पसंख्यकों समेत संवेदनशील वर्गों को संरक्षण प्रदान करता है। धर्मनिरपेक्षता को भी बल देता है भाई। तो धर्मनिरपेक्ष गणराज्य को धार्मिक प्रथाओं के आधार पर विभेदित नियमों की बजाय सभी के लिए एक समान कानून बनाना चाहिए, ठीक है। फिर लैंगिक न्याय की बात करता भी, समान नागरिक संहिता के लागू होने से लैंगिक पक्षपात की समस्या से निपटा जा सकता है। चुनौतियां भी हैं, लेकिन चुनौती क्या क्या है? विविध व्यक्तिगत कानून है, विभिन्न समुदायों क्षेत्रों में रीति रिवाजों को विभिन्न कानूनों के तहत संरक्षित किया जाता है। ऐसे में एकरूपता प्राप्त करना कठिन हो जाता है। सांप्रदायिकता की राजनीति होती है तो समाज का एक बहुत बड़ा वर्ग समान नागरिक संहिता को बहुसंख्यकवाद के रूप में देखता है, ठीक है। संवैधानिक बाधा क्या है? अनुच्छेद 25 जो समान नागरिक संहिता के विरुद्ध है, ये भी ध्यान रखना है। अब हम निष्कर्ष दे देंगे तो निष्कर्ष है, धार्मिक रूढ़िवादियों के बजाय सरकार समाज को परस्पर विश्वास के निर्माण के लिए इसे लोकहित में स्थापित किया जाना चाहिए। अगला जो प्रश्न है बिहार बीपीएससी से संबंधित है। बिहार में स्पेशल टॉपिक है मौर्य कला से संबंधित। मौर्य कला, पाल कला, पटना कला, मधुबनी कला, इन सब। तो इसी से संबंधित प्रश्न है ये कि मौर्य कला से विकसित बिहार की समृद्धशाली करम कला परंपरा को पाल कला ने निरंतरता और विकास के साथ राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसारित प्रसारित किया है। इस कथन के आलोक में पाल कला की सीमाओं का वर्णन करते हुए आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए, ठीक है। तो इसका जो परिचय होगा वो कुछ ऐसे होगा भाई, क्योंकि चार सौ वर्ड में लिखना है। तो आठवीं से बारहवीं सदी के मध्य बिहार बंगाल क्षेत्र में विकसित पाल कला परंपरा ने मौर्य कला से चली आ रही कला परंपरा को जीवित रखने के साथ ही निरंतरता और विस्तार तो दिया, साथ में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसारित भी किया है। हालांकि यह दौर भारतीय इतिहास के अंधकार युग के रूप में जाना जाता है और इस समय पाल शासक खुद भी त्रिपक्षीय संघर्ष में उलझे रहे, लेकिन उन्होंने कला के विविध रूपों की दृष्टि से बिहार की समृद्धशाली कला परंपरा में नए अध्याय जोड़े हैं। नतीजा ये हुआ कि भारतीय कला ने नेपाल, बर्मा, श्रीलंका, जावा की कला को प्रभावित किया। ये इसी बात का परिणाम था कि पाल शासकों ने वास्तुकला, मूर्तिकला और चित्रकला में विशेष रुचि दिखाते हुए कला को एक उत्कृष्टता प्रदान की थी। शुरू के 200 वर्षों में बौद्ध कला के प्रभुत्व के रूप में बिहार चै विहार, चैत्य, स्तूप आदि अपना स्थान बरकरार रखे, लेकिन अंतिम 200 वर्षों में हिंदू वास्तुकला, मूर्तिकला ने प्रभाव स्थापित किया। इन सब के बावजूद भी पाल कला में बहुत सी सीमाओं के दायरे में पाल कला को बहुत सी सीमाओं के दायरे में देखा जा सकता है। जैसे पहली बात तो ईंटों से बना हुआ है, बना होने का अधिक अवशेष इसके नहीं मिले। दूसरा है केवल सामने वाले भाग पर ध्यान केंद्रित किया गया। तीसरा है अलंकरण का अधिक प्रयोग होने से वास्तविक सुंदरता छिपी हुई है। चौथा है लोक जीवन की बजाय धार्मिक पहलुओं को अधिक प्रमुखता दी गई है। इन सीमाओं के बावजूद भी पाल कला आलोचना से अधूर अछूती नहीं रही है। तो अछू आलोचना क्या है? आलोचना देखेंगे तो पुनरावृत्ति का दोष लगाया जाता है इस पर। इसने पहले से चले आ रहे तत्वों को ही दोहराया और नवीनता को कम से कम अपनाया है। जैसे मथुरा गांधार शैली गुप्तों के समय की ही थी और भित्ति चित्र अजंता एलोरा बाघ की गुफा की तरह ही दिखते हैं। दूसरा है अत्यधिक अलंकरण, जिसमें कृत्रिमता का अभाव देखने को मिलता है, सहज सौंदर्य का अभाव देखने को मिलता है, प्राकृतिक जीवंतता खंडित होती हुई नजर आती है और स्वाभाविकता का खंडन इसमें मिलता है। फिर अग्रभाग पर जोर देते हैं, ठीक है। अब निष्कर्ष भी देना, निष्कर्ष कैसे देंगे? उपरोक्त आलोचना से यह कह सकते हैं कि इसके विभिन्न रूप पूर्ववर्ती कला परंपरा से ही प्रेरित थे और एक सीमा तक इस सॉरी नवीनता की कमी थी, लेकिन व्यापक रूप से देखा जाए तो इस कला में तत्कालीन जनजीवन का काफ़ी हद तक चित्रण है, जो किसी भी काल के कला से मूल अपेक्षा रखी जाती है, ठीक है। ये आपका निष्कर्ष हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पाल कला कुछ सीमाओं के बावजूद भी बिहार की समृद्धशाली कला परंपरा को निरंतरता और विस्तार प्रदान किया। इसकी वास्तुकला और चित्रकला की विशेषताओं का वर्णन करें। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले तो हम परिचय दे देंगे भाई। अब इसमें क्या क्या है भाई, देखो पहली बात तो पाल कला का परिचय होना चाहिए। सीमाएं भी इन्होंने बताई हैं, सीमाएं कुछ हैं तो वो भी बता सकते हैं। फिर वास्तुकला इसकी क्या है और इसकी विशेषता क्या है, ये चार प्रश्न है इसमें।
तो सबसे पहले परिचय से, पाल कला ने अपने कला के माध्यम से तत्कालीन जनजीवन का काफ़ी हद तक चित्रण किया। पाल कला ने भारतीय कला परंपरा को निरंतरता और विस्तार भी प्रदान किया है। पाल शासकों ने पक्षीय संघर्ष में उपस्थिति दर्ज करते हुए कला के विभिन्न रूपों को उकेरा, जिसके अंतर्गत वास्तुकला, मूर्तिकला, चित्रकला का विकास किया गया। वास्तुकला क्या है? इसमें हिंदू और बौद्ध वास्तुकला का प्रभाव देखने को मिलता है। अब बौद्ध वास्तुकला की बात करें तो इसमें विहार के रूप में देख सकते हैं। तो विहार में जैसे नालंदा है, विक्रमशिला है, सोमपुर है, देवीकोटा, पंडिता, फुलवाड़ी और जगदला जैसे भिक्षुओं के लिए नियोजित आवासीय भवन का निर्माण किया गया, जो कि आयताकार होता था, जिसके बीच में खुला आंगन और प्रांगण के चारों ओर बरामदा और आंगन में सीढ़ियाँ होती थी। स्तूप की बात करें तो स्तूप जो बुद्ध बोधिसत्वों के अवशोषण को छिपाने के लिए यष्टि, छत्री, मेधी, अंड, वेदिका, तोरण आदि विभिन्न भागों के रूप में निर्मित हुए। चैत्य क्या है? मूल रूप से बौद्ध मंदिर होते थे। हिंदू वास्तुकला की बात करें तो हिंदू वास्तुकला में हम देखेंगे ये स्थानीय बंग शैली में निर्मित थे। महिपाल द्वारा काशी में बहुत से मंदिर बनवाए गए। मंदिरों में काले ग्रे बेसाल्ट और क्लोराइड पत्थर के खंभे और धनुषाकार किनारे का इस्तेमाल किया गया। चित्रकला की बात करें भाई चित, तो चित्रकला पालकालीन चित्रकला को पांडुलिपि और दीवारों पर उकेरी गई। पांडुलिपि क्या है भाई? ताम्रपत्र पर बनाए गए लघु चित्र होते थे जिन पर तांत्रिक प्रभाव देखे जा सकते हैं। बौद्ध मान्यता आधारित अष्ट सहसारिका, प्रज्ञा परमिता, पंचरस का चित्रण हुआ है। दीवारों पर लाल, नीले, उजले, काले, हरे रंग से निर्मित तांत्रिक प्रभावों का चित्रण ज्यामितीय आकार में किया गया। इनमें नेपाल और बर्मा के साथ समानता देखी जा सकती है। इस चित्रकला में, इनकी चित्रकला में पतली और सुंदर आकृतियाँ होती थीं, विस्तृत आभूषण, पारंपरिक सजावट होती थी, मुक्त प्रवाह होता था, अग्रभाग दिखाने की कोशिश होती थी। सीमाएं भी रही हैं। सीमाएं क्या रही भाई? ईंटों से निर्मित थे, केवल सामने पर ध्यान दिया गया, अलंकरण का अधिक प्रयोग हुआ है, धार्मिक पहलुओं को अधिक प्रमुखता दी गई है। ठीक है, कुल मिला के हमने निष्कर्ष भी आप देंगे, कुल मिलाकर पालकालीन कला ने बिहार की कला परंपरा को विस्तारित किया है। ठीक है, ये आपका निष्कर्ष हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। पटना कला लगभग एक शताब्दी बाद ही क्षीण हो गई थी, लेकिन इसने, लेकिन इसने बिहार में कला के विकास में प्रमुख योगदान दिया। टिप्पणी कीजिए, ये 200 शब्द में हुआ करता था। आ, हम जो पहले प्रैक्टिस करवाए हैं 200 शब्द में कराए थे पहले। ठीक है, अब क्योंकि भाई 8 नंबर और 7 नंबर के प्रश्न आने लग गए हैं, तो अब इतने में हमको समेटना है कैसे भी करके। ठीक है, तो चलिए 200 शब्द में लिखेंगे कैसे हम। ठीक है, औरंगजेब के काल से ही कलाकारों को लगभग संरक्षण मिलना बंद हो गया, जो मुगल सत्ता के पतन के दौरान बिल्कुल भी संरक्षण न मिलने की वजह से कलाकारों ने बंगाल की ओर पलायन किया।
यहाँ पे परिचय नहीं है, ध्यान रखना थोड़ा सा, और यहाँ पे सीधे हमने मुख्य बिंदु से स्टार्ट किया है। और मुर्शिदाबाद में कुछ समय तक नवाबों को संरक्षण मिलता रहा, लेकिन नवाब मीरन के समय में जब संरक्षण मिलना बंद हुआ तो कलाकारों का पलायन फिर से शुरू हुआ और अंततः ये गंगा के किनारे स्थित प्रमुख व्यापारिक केंद्र पटना के आसपास के क्षेत्रों में विकसित हुआ। इस कला शैली के चित्रकार जो मुख्य रूप से मुगल और पहाड़ी शैली के ही चित्रकार थे, जिन्होंने कोलकाता के माध्यम से यूरोपीय प्रभावों को भी ग्रहण किया था, जिसमें आम जनजीवन पर आधारित विषयों को महत्व दिया गया, जिसका प्रमुख कारण यूरोपीय लोगों की भारतीय संस्कृति के प्रति जिज्ञासा और रुचि थी। हालांकि लगभग एक शताब्दी तक यह शैली खूब प्रचलित रही, लेकिन उत्तरार्ध में उत्तरार्ध में अनेक कला संरक्षकों के काल कवलित होने से कलाकार आश्रयहीन हो गए, जिसके चलते इस शैली का पतन प्रारंभ हुआ। फिर पतन का कारण क्या रहा है ये भी बताना पड़ेगा हमको, फिर ठीक है ये भी देखेंगे। पतन का कारण था लिथोप्रेस की स्थापना, ठीक है, लिथोप्रेस पटना में, कैमरा का आविष्कार, कच्चे माल के आयात पर निर्भरता बढ़ गई, संरक्षण का अभाव हुआ, बाजार मांग की कमी हुई और फिर पलायन हो गया सबका। अब बिहार के कला के विकास में इसका योगदान क्या रहा है ये भी बताना जरूरी है इस प्रश्न के मुताबिक। तो बिहार के सांस्कृतिक विकास का इसमें दर्शन मिलता है, ठीक है, सामान्य जीवन के दृश्यों का चित्रण हुआ, अतीत तत्कालीन कला के मेल से नई शैली का जन्म हुआ, फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त हुई। निष्कर्ष हम दे सकते हैं, हालांकि पटना कला का दौर ज़्यादा लंबा तो नहीं था, लेकिन इसने बिहार की कला संस्कृति के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, या फिर यूँ कह दें बिहार की कला संस्कृति के विकास में एक नया अध्याय जोड़ दिया, ठीक है, ये हम निष्कर्ष में दे सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, भारतीय कला के इतिहास में बिहार की भूमि बहुत ही उपजाऊ मानी जा सकती है, फिर भी क्या आप इस बात से सहमत हैं कि इसमें बाहरी प्रभाव का बोलबाला था? विश्लेषण कीजिए। चार सौ शब्दों में है, तो इसके बारे में हम बात कर लेंगे। यहाँ पे किसी एक कला की बात नहीं हुई है, ध्यान रखना, पटना, मौर्य, पाल या फिर मधुबनी, किसी भी कला की बात नहीं हुई है। नॉर्मल बिहार की कला संस्कृति की बात हुई है, तो उसमें हमें सभी कलाओं के बारे में बताना होगा, ठीक है। चलिए तो परिचय से स्टार्ट करेंगे एक भूमिका के रूप में। हालांकि भारतीय कला के इतिहास की शुरुआत सिंधु सभ्यता से ही मानी जा सकती जाती है, जिसमें मिट्टी और फूस का प्रयोग किया जाता था, लेकिन मौर्य कला में पहली बार पत्थरों के प्रयोग ने भारतीय कला को निरंतरता और स्थिरता प्रदान की। वहीं पाल कला इसको आगे बढ़ाते हुए सजावट और अलंकरण को चार चांद ही नहीं लगाया, बल्कि इसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति भी प्रदान की। और अंततः पटना कला ने बिना किसी दरबारी संरक्षण के इसे नई दिशा प्रदान की। ये एक भूमिका टाइप में हो जाएगा, फिलहाल तो भूमिका बड़ी है इसकी, तो आप छोटा कर सकते हैं। यहाँ वैसे ये पचास से साठ शब्द में होना चाहिए आपका।
ठीक है, फिर आगे क्या है, हालाँकि आलोचकों का तर्क है कि इन कलाओं पर बाहरी प्रभाव देखने को मिलता है, हावी रहे हैं, जिसके निम्न तर्क उन्होंने दिए भी हैं। पक्ष में बात करें तो राजप्रसाद पर आर्मेनियाई प्रभाव देखने को मिलेगा। अशोक के स्तंभ पर जो उद्घोषणा हुई वो एकेमेनियन से प्रभावित है। लिपि शब्द जो है वो डेरियस की तरह है। शेरों की कठोर मुद्रा पर पश्चिमी प्रभाव देखने को मिलेगा। पालिश और कमल का प्रयोग एकेमेनिया की तरह है। मथुरा गांधार के तत्वों का दोहराव देखने को मिलता है। ठीक है, अलंकरण और सजावट के मामले में पश्चिमी प्रभाव है। भित्ति चित्र अजंता और एलोरा तथा बाघ की गुफा से प्रभावित हैं। चमकीले रंगों और रेखाओं का प्रयोग मुगल कला से प्रभावित थी। इसके अलावा यूरोपीय यथार्थवाद की छाप है और छाया तथा प्रकाश का उत्कृष्ट प्रयोग ब्रिटिश ब्रिटिश शैली से प्रभावित है। विपक्ष में भी तर्क देना होगा, क्योंकि हम इस बात से सहमत तो हैं नहीं कि इस पर विदेशी प्रभाव ही, बाहरी प्रभाव ही का ही बोलबाला था, तो हमें स्पष्ट करना था, तो हम इसके विपक्ष में भी तर्क देंगे। जैसे कुम्रहार के सभा कक्ष के स्तंभों में शीर्ष नहीं है। दूसरा, मौर्य स्तंभ के लाट के शीर्ष पर उल्टा कमल है। मौर्य स्तंभ चिकने हैं। स्तंभ जो जमीन खोदकर बनाए गए, जो कि स्वतंत्र रूप से आकाश के नीचे और आकाश पत्थरों से बने हुए हैं। पशु आकृतियां जो है स्वाभाविक और विकसित थी। मौर्य के स्तंभ चिकने थे। धार्मिक प्रभावों का संकलन जो स्थानीय बंग शैली व्यक्त करते हैं। ज्यामितीय आकार और तांत्रिक प्रभाव है। तत्कालीन जीवन का चित्रण किया गया। ये विषय वस्तु प्रधान होते थे, जिसमें भव्यता का अभाव था, सजीवता का अंकन है। सामान्य जनजीवन व्यवसाय समुच्चय आधारित हैं। बॉर्डर सफ़ेद या सादे होते थे। ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें रहेंगी। ठीक है, चमकीले रंगों का प्रयोग, रेखाओं की सटीकता जो कंपनी शैली से तुलना करने पर प्राथमिक रूप से लघु चित्र थे जो सरल, स्पष्ट और आनुपातिक थे। पटना शैली। निष्कर्ष भी देना होगा और उसी प्रश्न के अनुपात में ही देना होगा, उत्तर के अनुसार होगा। उपरोक्त विवरणों के आधार पर निष्कर्षता यह कह सकते हैं कि बिहार की बिहार की कला संस्कृति ने बाहरी प्रभाव ग्रहण किया हो हो सकता है, लेकिन मुख्य रूप से इनकी विषय वस्तु भारतीय आधारभूत तत्वों से जुड़ी हुई थी, जिसमें तत्कालीन भारतीय समाज का चरित्र चित्रण किया गया है। ये आपका निष्कर्ष हो जाएगा और ये सटीक निष्कर्ष होगा आपका। ठीक है, ऐसे ही अगला प्रश्न है, भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों के वर्तमान परिदृश्य का संक्षिप्त परिचय देते हुए इससे संबंधित अवसरों और चुनौतियों पर चर्चा कीजिए। 400 शब्द का है, बीपीएससी के सेकंड पेपर में पूछा जा सकता है और यूपीएससी या यूपीपीसीएस के थर्ड पेपर का प्रश्न हो सकता है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले परिचय देंगे। परिचय क्या है? स्वच्छ ऊर्जा और पर्यावरण संबंधित चिंताओं की बढ़ती मांग से सतत परिवहन की ओर बदलाव की गति प्रेरित हुई। इलेक्ट्रिक वाहनों को विश्व स्तर पर लोकप्रियता मिल रही है और इसमें भारत कोई अपवाद नहीं है। अपनी बढ़ती जनसंख्या और सड़कों पर बाहर वाहनों की बढ़ती संख्या के साथ भारत अपने प्रदूषण स्तर को नियंत्रित करने की चुनौती का सामना कर रहा है। ठीक है, ये हमारा परिचय हो गया।
अब इसमें अवसर क्या क्या है? अवसर ये भाई कि प्रदूषण में कमी होगी, सबसे पहला लाभ है। दूसरा लाभ क्या है? शहरों में व्याप्त सबसे खराब वायु गुणवत्ता स्तर को हल कर सकता है प्रदूषण में कमी के चलते। इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद और चार्जिंग बुनियादी ढांचे को प्रोत्साहित करने के लिए 2015 में faster adoption and manufacturing of electric vehicles in India योजना शुरू की गई। लागत प्रभावी भी है यह पारंपरिक गैसोलीन वाहनों की तुलना में लागत प्रभावी है, खासकर लंबी अवधि की लागत पर। आगे है रोजगार सृजन भी बढ़ेगा। तो रोजगार सृजन का मतलब है कि इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने से विनिर्माण, अनुसंधान, विकास, चार्जिंग से संबंधित बुनियादी ढांचे जैसे क्षेत्रों में रोजगार के अवसर भी सृजित होंगे। ऊर्जा सुरक्षा का भी मामला होगा। तो आयातित कच्चे तेल पर निर्भरता को कम करके घरेलू ऊर्जा स्रोतों के उपयोग पर बल देते हुए इसे हल किया जा सकता है, ठीक है। फिर तकनीकी प्रगति भी होगी, बैटरी तकनीक, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को गति मिलेगी, लेकिन चुनौती भी है। चुनौती क्या है? सबसे बड़ी चुनौती तो ये है कि चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। दूसरा ये है कि पारंपरिक गैसोलीन वाहनों की तुलना में इसकी प्रारंभिक लागत अधिक होती है, बैटरी की अधिक लागत होना इसका प्राथमिक कारण है। फिर इलेक्ट्रिक वाहनों में प्रयुक्त होने वाली बैटरियों का डिस्पोजल करना प्रमुख चुनौती बन गया है, ठीक है। फिर हम एक अलग देखेंगे, उपयुक्त उपरोक्त चुनौतियों के बाद भी इनमें रोजगार सृजन, तकनीकी प्रगति की संभावना अधिक है। संभावना ये भी है कि प्रारंभिक लागत अधिक होने के बाद भी जैसे जैसे तकनीक विकसित होती जाएगी तो इनके लागत में भी कमी आती जाएगी। भविष्य में इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोत्साहन देने के लिए मजबूत चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क को विकसित किया जाना चाहिए, संभावना है ये, ठीक है। साथ ही इनके पर्यावरण अनुकूल निपटान को सुनिश्चित करने के लिए उच्चतम निपटान विधियों को विकसित किया जाना चाहिए। ये आगे की राह के रूप में हो सकता है, ठीक है। इलेक्ट्रिक वाहन को किफ़ायती बनाने के लिए प्रोत्साहन देने, बेहतर बैटरी तकनीक विकसित करने की आवश्यकता है। अब हम निष्कर्ष पर पहुंचेंगे। निष्कर्ष पे जब पहुंचेंगे तो हम कहेंगे कि निष्कर्षता हम कह सकते हैं कि भैया इलेक्ट्रिक वाहन भारत के लिए बहुत से अवसर प्रस्तुत करते हैं, लेकिन चुनौतियों का समाधान भी आवश्यक है, ताकि चुनौतियों का समाधान कर भारत सतत और स्थायी भविष्य की ओर अग्रसर होने के साथ ही आयातित कच्चे तेल पर अपनी निर्भरता को कम कर सके, ठीक है। ये आपका प्रश्न हो गया। अगला एक प्रश्न है, ये इसमें देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है, भारत में श्रम बाजार की चुनौतियों का वर्णन करते हुए रोजगार सृजन और श्रम बल भागीदारी में सुधार के उपायों की चर्चा कीजिए, ठीक है। यूपीएससी और यूपीपीसीएस के लिए थर्ड पेपर जीएस का होगा, बीपीएससी के सेकंड पेपर जीएस में प्रश्न हो सकता है। ये उत्तर लिखने का तरीका क्या होगा? पहले तो परिचय देना चाहिए हमको। श्रम बाजार की समस्या पहले से ही मौजूद है, लेकिन यह समस्या कोविड नाइन्टीन के बाद और भी गंभीर स्थिति में पहुंच गई।
भारत रोजगार के अवसरों में कमी, श्रम बल की कम भागीदारी या पर्याप्त रोजगार सृजन लगातार ऐसे मुद्दे रहे हैं भारत में जिन पर सरकार को ध्यान देने की ज़रूरत है। भारत में चुनौतियाँ क्या क्या हैं? चुनौती है कौशल अंतराल के रूप में। भारत की शिक्षा प्रणाली पर्याप्त रूप से छात्रों को नौकरी बाजार हेतु प्रशिक्षित करने में असमर्थ है, जिससे श्रम बल और रोजगार के बीच अंतराल विकसित हो रहा है। ठीक है, इसमें आप रिपोर्ट दे सकते हैं, एक रिपोर्ट आप लगा सकते हैं चाहे तो, चाहे तो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, दूसरा है अनौपचारिक नौकरियों की कमी है। भारत में अधिकांश कार्यबल अनौपचारिक क्षेत्र में संलग्न है, जिसमें नौकरियों की सुरक्षा और अन्य लाभ प्राप्त नहीं होते हैं। अगला है निम्न श्रम बल भागीदारी, ये भी एक चुनौती है। भारत में श्रम बल भागीदारी दर सबसे कम है, जो लगभग चालीस प्रतिशत लोग ही कार्यबल में शामिल हैं। ये समस्या आंशिक रूप से सामाजिक और सांस्कृतिक कारकों के साथ नौकरी के अवसरों की कमी और कौशल अंतराल के कारण बनी हुई है। फिर विनियामक और टैरिफ नीतियाँ भी हैं इसमें। गैर पारदर्शी या अप्रत्याशित नियामक और टैरिफ नीतियों के कारण भारत में व्यवसाय करना चुनौतीपूर्ण बना हुआ है। भारत में किसी भी जी ट्वेंटी देश की तुलना में औसत टैरिफ अधिक है, जिससे यूएस की कुछ वस्तुओं और सेवाओं तक बाजार पहुंच सीमित बनी रहती है। और क्या चुनौती है? चुनौती एक और है कि प्रौद्योगिकी तक सीमित पहुंच है। प्रौद्योगिकी तक सीमित पहुंच और डिजिटल बुनियादी ढांचे की कमी के कारण भारत के श्रम बाजार में नई तकनीकों को अपनाने में चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, जिससे नौकरी के अवसर सीमित होने के साथ श्रमिकों के लिए नौकरी खोजना कठिन है। ठीक है, अब रोजगार सृजन और श्रम बल भागीदारी में सुधार के उपाय क्या-क्या हो सकते हैं? तो पहली बात तो कौशल विकास होना चाहिए, जो वहाँ पे चुनौती थी वही यहाँ पे उपाय बनेगा। कौशल विकास, कौशल विकास कार्यक्रमों में निवेश करने की आवश्यकता है सरकार का, स्किल इंडिया पहल इसी का पूरक है। दूसरा, औपचारिक रोजगार सृजन को प्रोत्साहन दिया जाए। सरकार को ऐसी नीति बनानी चाहिए जो औपचारिक नीति को प्रोत्साहित करें और औपचारिक अनौपचारिक रोजगार को हतोत्साहित करें। फिर श्रम बल भागीदारी में सुधार करना चाहिए। तो श्रम बल भागीदारी को प्रोत्साहित करने के लिए बाल देखभाल सुविधाएं प्रदान करना चाहिए। ठीक है, शिक्षा तक पहुंच बढ़ाना चाहिए, सामाजिक सांस्कृतिक बाधाओं को दूर करना चाहिए। फिर नियामक और टैरिफ नीतियों में भी सुधार होना चाहिए भाई। सरकार को विदेशों विदेशी निवेश को आकर्षित करने और नौकरी के अवसरों को बढ़ाने के लिए नियामक टैरिफ नीतियों को और पारदर्शी बनाने की दिशा में कार्य करना चाहिए। फिर प्रौद्योगिकी तक पहुंच बढ़ाना चाहिए। सरकार को डिजिटल बुनियादी ढांचे में निवेश कर प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी तक पहुंच में सुधार और नौकरी के अवसरों को बढ़ाने के लिए प्रशिक्षण कार्य चलाने चाहिए। अगला उपाय क्या है? उद्यमिता नवाचार को बढ़ावा देना चाहिए। ठीक है, भारत सरकार को उद्यमिता नवाचार के लिए अधिक अवसर सृजित करने चाहिए। इसमें इससे अधिक रोजगार सृजन और अधिक गतिशील रोजगार बाजार को बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, अंत में निष्कर्ष भी देंगे हम।
ये इतना बड़ा इसलिए हुआ है क्योंकि बीपीएससी को ध्यान में रख के ये प्रश्न लिखा गया था जो सिक्सटी एट का मेंस चल रहा है, ठीक है, अब आज नहीं खत्म हुआ है। निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि रोजगार सृजन और श्रम बल भागीदारी में सुधार हेतु उपरोक्त उपाय सरकार द्वारा अपनाने चाहिए, जो भारत में श्रम बाजार में सुधार के साथ श्रमिकों के लिए अधिक अवसर उपलब्ध हो सकेंगे। ठीक है, ये आपका निष्कर्ष हो गया। ठीक है, अब एक और प्रश्न है, जीएस फोर्थ पेपर का प्रश्न है, सत्यनिष्ठा और ईमानदारी के महत्व को संक्षेप में समझाते हुए इसे बढ़ावा देने के तरीकों का वर्णन कीजिए। परिचय दे देंगे। सार्वजनिक जीवन की आवश्यक तत्व के रूप में जो यह सुनिश्चित करते हैं कि सरकार जवाबदेह पारदर्शी के साथ नागरिकों को सेवाएं प्रदान करते हैं, सत्यनिष्ठा और ईमानदारी को जाना जाता है। इन मूल्यों को बनाए रखने में सिविल सेवक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिसके द्वारा नीतियों को लागू करने और सार्वजनिक धन का प्रबंधन करने के साथ लोगों को सेवाएं प्रदान करते हैं। बढ़ावा देने के तरीके क्या है भाई, अब ये भी हमको ध्यान रखना है। तो इसमें पहली चीज़ है विसल ब्लोइंग को प्रोत्साहित प्रोत्साहित किया जाए। संगठन के अंदर होने वाले किसी भी गलत कार्य या अनैतिक व्यवहार की रिपोर्ट करने के लिए सिविल सेवकों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, जिससे कर्मचारी बिना प्रतिशोध के डर के ऐसे मामलों की रिपोर्ट कर सकें। दूसरा है आचार संहिता को लागू करना चाहिए। बदलती परिस्थितियों के अनुसार आचार संहिता की समीक्षा करने के साथ इसे अद्यतन किया जाना चाहिए, मतलब नया करना बनाना चाहिए। जैसे केंद्रीय सिविल सेवा आचरण अधिनियम 1964 में उपहारों, हितों के टकराव, वित्तीय सत्यनिष्ठा से संबंधित प्रावधानों सहित सिविल सेवकों के अपेक्षित आचरण को शामिल किया गया है। ठीक है, फिर पारदर्शिता को भी बढ़ावा देना चाहिए। सिविल सेवकों को अपने निर्णय लेने की प्रक्रिया में पारदर्शी होने के साथ यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि उनके कार्य सार्वजनिक हितों द्वारा निर्देशित हों। ठीक है, फिर भ्रष्टाचार विरोधी उपायों को मजबूत करना चाहिए। सिविल सेवकों को अपनी संपत्ति, देनदारी, वित्तीय विवरणों को प्रदर्शित करना चाहिए। हितों के टकराव को रोकने के लिए भ्रष्टाचार विरोधी उपाय भी किए जाने चाहिए। ठीक है, फिर नैतिक दिशा निर्देश भी विकसित करना चाहिए। सिविल सेवकों के लिए स्पष्ट नैतिक दिशा निर्देश होना चाहिए जिनसे इनके अपेक्षित व्यवहार को परिभाषित किया जा सके। ठीक है, ये हो गया। अब हमें निष्कर्ष भी देना है। सिविल सेवकों के प्रभावी कार्यान्वयन हेतु ईमानदारी, सत्यनिष्ठा आवश्यक है, जिन्हें बढ़ावा देने और नैतिक मानकों को बनाए रखने में सिविल सेवक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नैतिक दिशा निर्देश विकसित करके सिविल सेवक सार्वजनिक हित और लोक कल्याण हेतु कार्य करने के लिए सुनिश्चित करते हैं। ठीक है, तो ये हो गए सारे के सारे प्रश्न आपके कंप्लीट हो गए। ठीक है, अब ये ऐसे ही वीडियो आपको रोज़ मिलेगी, ठीक है, मैथ्स की प्रैक्टिस के हिसाब से। ठीक है, उसमें बीपीएससी के लिए भी एक दो प्रश्न स्पेशल रूप में रहेंगे, बाकी यूपीएससी और यूपीपीसीएस के लिए भी प्रश्न रहेंगे, बाकी अन्य स्टेट पीसीएस जो एग्जाम्स होते हैं उनके लिए भी महत्वपूर्ण रहेगा। और आप लोग अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो बहुत सारी प्रैक्टिस आप लोगों की हो जाएगी जब तक आपका मेंस का एग्ज़ाम आएगा। ठीक है, तो इसी के साथ आज की वीडियो हम यहीं पे समाप्त करेंगे और अगली वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।